कि नमस्कार दोस्तों मैं तुन्जय आपका स्वागत करता हूं हमारे इस चैनल सठिक परामर्स में और दिखे आग जो टॉपिक पे हम लोग बात करने वाले हैं यह कुछ चैनल लगतार हम लोग पास आ रहा था कि अगर कोई रूलर एरियाज में क्रेट का बिग्रेस करना चाहता है तो उसको क्या कर परमिशन का करती आए है रास्ते में उनका सामान जाता तो पकड़ लिया जाता है तो ऐसा बहुत सारा सवाल आता तो इसके उपर हम लोग आप अपसे बात करने वीग कि वैसिक आपको क्या काई रिक्वार्म पंत ऑना ना पढ़े जब आप ग्रामीन्ट छेत्रों में इस ayud के इश्क्रैप का स्सथाइज्ञ ऐसे कांप अगर आप बेश्कला स्सक्राइब में या प्लास्टीक का नाम्ट करें इसे पहले ग्राम का या मुझस्पल में आता है तो वहांसे आप अपना नाम का रिद लाइसेंस बनवा लिए या फिर सॉप एस्टेबिस्मेंट एक्ट के अंडर में रेजिस्टरेशन करवा लिए उसका उद्यम में रिजिस्टेशन करवा लीजिए सबका स्क्राइप एक होना चाहिए और गाव में मालनीजिए जब आपका काम इकट्टा करना है कलेक्टर है तो आप उसमें लिखवाईएगा कि हाँ आप लोग स्क्राइप इकट्टा करते हैं और फिर आगे उसको बेस देते हैं उसके बाद जहां पर भी आप गोडाउन बना रहे हैं तो वो गोडाउन के लिए कम से कम आप लोग एक पॉलूशन का लाइसेंस जरूर निकलवा के रखिए क्योंकि मालनीजिए पॉलूशनल फायर होने से क्या होगा कि आप प्लास्टिक की चीज़े उस कर रहे हैं या काज़क की ची तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी आप पूरे इंडिया में कहीं भी रहके यह विजनेस को कर सकते हैं आसा करता हूं कि छोटा सा टॉपिक था मगर चीज़े आपको हमने समझा दिया और अगर इससे रिलिटेड आपको डॉकमेंटेशन बनवाना है तो नीचे हमारा न झालॉड़ ऑब नहीं पृहिंए आपको टॉकमेंटेशन बन startersा टॉकमेंट आपको सा दोगिके इंडिया चाल शीज़े का बन दूपिक आपको सी वी जापकोई इंडिया में बने दॉकमेंगर आपको यामते पूमें इंडिया.